Hello guys, welcome to Genius Academy. तो बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, बहुत ही बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है जो लगभग आपको मिल गई होगी। अभी अभी हमने थोड़ी देर पहले एक वीडियो अपलोड किया था कि हमारे जो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं उन्होंने एक बैठक ली है, एक ऑनलाइन मीटिंग ली है आ, सभी सीएम्स के साथ और हमारे शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी के साथ, जिसमें आपके बोर्ड एग्जामिनेशन को या तो पोस्टपोन किया जाएगा या कैंसिल किया जाएगा, ये डिसीजन लेना था और फाइनली डिसीजन आ गया है। बच्चों, हम आपको बता देते हैं कि हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने फाइनल डिसीजन ले लिया है सीबीएसई बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए। इसमें क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ दोनों दोनों बच्चों के लिए, दोनों तरह के एग्जाम देने वाले बच्चों के लिए डिसीजन लिया गया है। यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि फाइनली क्लास टेंथ के जो बोर्ड एग्जामिनेशन होने वाले थे अभी मई स्टार्टिंग वीक से, वो बोर्ड एग्जामिनेशन कैंसिल कर दिए गए हैं। जी हाँ, क्लास टेंथ के एग्जामिनेशन रद्द हो गए हैं, अब उनके एग्जामिनेशन नहीं होंगे और वो एज यूजुअल प्रमोट होंगे आगे। आ, उनके पास के रिजल्ट बनाए जाएंगे और वो रिजल्ट कैसे बनेगा वो आगे हम बात करते हैं। वो बिल्कुल ऑब्जेक्टिव मैनर पर, objective criteria से रिजल्ट बनाया जाएगा पास का। आ, अगर उसमें कोई बच्चा संतुष्ट नहीं होता अपने रिजल्ट से, अपने मार्क्स से, अपने मार्किंग स्कीम से, तो उस बच्चे को ये अपॉर्चुनिटी दी जाएगी कि वो फाइनली एग्ज़ाम लिख सकता है जब हालात ऐसे नॉर्मल हो जाएंगे एग्ज़ाम लिखने के लिए, यानी जब कोविड के केसेस बहुत कम हो जाएंगे और उस समय जब कंपार्टमेंट के एग्ज़ाम होते हैं या कोई स्पेशल एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगी सीबीएसई, और किसी न किसी तरीके से जो बच्चा एग्ज़ाम लिखना चाहता है, जो अपने मार्क्स से संतुष्ट नहीं है, उसके एग्ज़ाम वो कंडक्ट करवाएगी। तो आप अगर अपने मार्क्स से संतुष्ट नहीं होते हैं तो आप अपने एग्जामिनेशन बाद में दे सकते हैं जब सिचुएशन नॉर्मल हो जाएगी। तो फाइनली क्लास टेंथ के एग्जामिनेशन रद्द हो गए हैं जी, कैंसिल हो गए हैं। अब कोई एग्जामिनेशन क्लास टेंथ का अभी नहीं होना। क्लास ट्वेल्थ के लिए थोड़ी सी दुखद खबर है कि आपके एग्जामिनेशन रद्द नहीं किए गए हैं, पोस्टपोन कर दिए गए हैं। अब आपके एग्जामिनेशन को पोस्टपोन तो कर दिया गया है, लेकिन अगली डेट कोई बताई नहीं गई है। तो ये हमारे शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी के सहयोग से हुआ। उन्होंने बताया कि कोविड का केस हम देख रहे हैं एक लाख पचासी हज़ार समथिंग पार हो गया है आज के डेट में। तो इतनी ज़्यादा केसेस बढ़ रहे हैं और ग्राफ ये बताता है कि लगभग लगभग ये जो कोविड के केसेस हैं वो लगभग लगभग तीन लाख के पार जाएंगे और ऐसे सिचुएशन में एग्ज़ाम कंडक्ट करवाना बहुत मुश्किल है। इसलिए ये सारी डिस्कशन करने के बाद माननीय नरेंद्र मोदी जी ने ये फैसला किया है कि क्लास टेंथ के एग्जामिनेशन रद्द कर दिए जाएं, कैंसिल कर दिए जाएं और क्लास ट्वेल्थ के एग्जामिनेशन थोड़े से पोस्टपोन किए जाएंगे, डिले किए जाएंगे। लेकिन अगर सिचुएशन ऐसी ही रहेगी तो फिर आगे उस पर डिसीजन दोबारा लिया जाएगा। तो इसके लिए उन्होंने कहा है कि देखो भाई, पैनिक मत हो, अभी जो आपके चार या छः मई से एग्जामिनेशन जो होने वाले थे वो एग्जामिनेशन अभी फ़िलहाल के लिए टाल दिए जा रहे हैं, पोस्टपोन किए जा रहे हैं और इसके लिए फिर से एक समीक्षा बैठक की जाएगी एक जून को। जी हाँ, एक जून को फिर से मीटिंग होगी और उस समय फिर हम रिवाइज्ड कैलकुलेशन करेंगे, टाइम टेबल बनाएंगे। अगर सिचुएशन कोविड का थोड़ा सा कम रहता है तो एक जून को फिर डिसाइड किया जाएगा कि आपके एग्जामिनेशन का क्या करना है और आपके एग्जामिनेशन को कब लेना है। हाँ, जब भी आपके एग्जामिनेशन लिए जाएंगे उससे कम से कम पंद्रह दिन पहले पहले आपको ये बता दिया जाएगा कि आपके एग्जामिनेशन कब लेने हैं, यानी आपको डेट बता दिया जाएगा पंद्रह दिन पहले। तो क्लास ट्वेल्थ के बच्चों से ये निवेदन है कि आप लोग अपनी पढ़ाई अभी करते रहिए और अभी आप ये मान के चलेंगे कि आपके एग्जामिनेशन कैंसिल नहीं हुए हैं, आपके एग्जामिनेशन ऑफलाइन ही होंगे, ऑनलाइन का कोई प्रस्ताव नहीं रखा गया है। तो एक जून को फिर से ये बैठक होगी, फिर से रिवाइज्ड जो है सिचुएशन को रिवाइज किया जाएगा, सिचुएशन को देखा जाएगा और उसके बाद फिर आपको अनाउंस किया जाएगा। लेकिन कम से कम पंद्रह दिन का टाइम आपको दिया जाएगा ताकि आप अच्छे से अपने एग्जाम की तैयारी कर लें। तो दसवीं वालों के लिए बिल्कुल ये खुशखबरी है कि आपके एग्जामिनेशन कैंसिल कर दिए गए हैं। तो इस मैसेज को, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि सभी तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और मैं भी आपको जो बता रहा था कि क्लास टेंथ के बच्चे जो संतुष्ट नहीं होंगे अपने मार्क्स से, वो अपने एग्जामिनेशन वापस दे सकते हैं। जो बच्चा चाहेगा, अपने नंबर से खुश नहीं है तो वो एग्जाम दोबारा लिख सकता है, उसको ये फैसिलिटी cbse की तरफ से दी जाएगी। तो आपके जो मार्क्स हैं क्लास टेंथ के, आपके जो रिजल्ट बनेंगे वो objective criterion के हिसाब से डेवलप किए जाएंगे। और अगर कोई भी कैंडिडेट सेटिस्फाइड नहीं होता अपने मार्क्स से तो वो उसको एक चांस दिया जाएगा, वो एग्जामिनेशन में बैठ सकता है अगर कंडीशन थोड़े से नॉर्मल हुए, एग्जाम के लायक हो गए। ठीक है, तो ये एक न्यूज़ था जो आपको देना था। तो फाइनली बहुत बड़ी खुशखबरी है, पूरे देश में cbse के जितने भी एग्ज़ाम होने थे सारे के सारे क्लास टेंथ के एग्ज़ाम कैंसिल हो गए हैं। तो क्लास टेंथ वाले आप, आप अपनी क्लास इलेवेंथ की तैयारी शुरू कर सकते हैं और आप हमारे इस चैनल पर जुड़ करके अपने फिजिक्स, अपनी केमिस्ट्री और अपनी मैथमेटिक्स की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो कमेंट करके बताइए आपको क्या चाहिए, आपके क्लासेस कब से शेड्यूल करने हैं, क्लास इलेवेंथ की क्लासेस कब से लगानी है, आप ये मैसेज करके हमको बताइए कमेंट करके। तब तक के लिए धन्यवाद वीडियो पर बने रहने के लिए। मिलते हैं अपन अगले वीडियो में।